नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले वीकेंड है तो करेंगे वीकली एनालिसिस, फिर बात करेंगे कि आगे मार्केट किस तरीके का हो रहा है, आगे मार्केट हमें किस तरीके का मोमेंटम दे सकता है, उस पर डिस्कशन करा जाएगा। ठीक है, अभी अगर मार्केट को मैं इस स्थिति पे, अगर मैं वीकली चार्ट्स पर यहाँ पर इस जगह पे मार्केट को देखता हूँ, सबसे पहले एक बार मंथली चार्ट भी हम लोग देख लेते हैं क्योंकि जनवरी खत्म हुआ है। तो अगर मंथली चार्ट पर आप Nifty को देखें ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ठीक है यहाँ पर। यहाँ और मार्केट में एक अच्छा बुलिश मूव आया, फिर मार्केट ने एक मंथ पॉज लिया यहाँ पर, और उसके बाद फेब में मार्केट अभी यहाँ पर, अभी हालांकि पहला पहले दूसरी मार्केट यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर झेल रहा है अपना, लेकिन मंथली चार्ट अगर मैं देखता हूँ तो ये सिनेरियो मुझे पूरी तरह अभी बुलिश ही दिखाई दे रहा है। यहाँ पर कोई भी नेगेटिवनेस नहीं दिखाई दे रही, यहाँ पर मार्केट पॉजिटिव ही दिखाई दे रहा है कि बॉस यहाँ से मार्केट अपसाइड पर अच्छा मूव कर सकता है। ठीक है, ये तो मंथली डिडक्शन हो गया। अब यहाँ से लेकिन हमें मंथली में मोमेंटम कब मिलेगा, जब मार्केट अपने इस हाई के मंथ, जो ये वाला हाई है, इस हाई के अपसाइड पर ट्रेड करने लगेगा, तब हमें यहाँ पर एक अपसाइड मूव आता हुआ मार्केट में दिखाई देगा। उससे पहले हमें कोई बड़ा मूव यहाँ पर नहीं दिखाई देगा। एक और केस यहाँ पर हो सकता है कि <clears throat> मार्केट में एक अच्छा बड़ा मूव आया और मार्केट में एक डोजी मार्केट ने बनाया मंथली चार्ट पर, और इस मतलब डोजी दो तरीकों से काम करता है। एक तो पहला पहला क्या होता है डोजी में कि भाई ये ट्रेंड का कंटिन्यूएशन आता है, ठीक है, और एक आता है ट्रेंड का रिवर्सल। ठीक है, अब हमें कैसे पता चलेगा कि बॉस ये जो डोजी है ये ट्रेंड कंफर्मेशन बता रहा है या फिर ट्रेंड रिवर्सल बता रहा है, तो ये हमें नहीं पता चलेगा जब तक कि मार्केट हमें खुद नहीं बताएगा। ठीक है, तो मार्केट जब तक इस डोजी के ऊपर या तो ट्रेड नहीं करता है, ठीक है, या फिर इस डोजी के नीचे मार्केट ट्रेड नहीं करता है, तब तक आपको इसका कोई आइडिया नहीं लगेगा बस ये जो डोजी मार्केट ने बनाई है ट्रेंड कंटिन्यूएशन का डोजी है या फिर मार्केट में ट्रेंड रिवर्सल का डोजी है। जैसे कि यहाँ पर आप यहाँ पर देखेंगे, जैसे यहाँ पर भी मार्केट ने डाउन ट्रेंड चल रहा था, ठीक है, मंथली बेसिस तीन मंथ मार्केट डाउन ट्रेंड चला, एक मार्केट ने ये डोजी बना दिया कैंडल, ठीक है, उसके बाद मार्केट ने क्या किया, एक अपसाइड पर इसमें कैंडल क्लोज करा और उसके बाद मार्केट में फिर से एक ट्रेंड रिवर्सल आपको आता हुआ दिखाई दिया। ठीक है, क्या मतलब अभी मतलब तुरंत ही एग्जांपल मिल गया आपको खुशकिस्मती से। ठीक है, अब जैसे यहाँ पर है, यहाँ पर मार्केट ने दो आ, दो मंथ डोजी बनाया, उसके बाद मार्केट ने जब हाई के ऊपर ट्रेड करना शुरू करा तब ये ट्रेंड कंटिन्यू हुआ यहाँ पर। ठीक है, तो दोनों ही आप केस यहाँ पर समझ गए होंगे। तो वैसे ही कुछ कुछ सिनेरियो यहाँ पर बन रहा है अभी। तो जब तक कि आपको इस डोजी के ऊपर या इस डोजी के नीचे मार्केट नहीं जाएगा तब तक मंथली चार्ट पर ये दिखाई दे रहा है कि हाँ एक बड़ा ट्रेंड आपको, आप डिसाइड नहीं कर, हम अभी डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि बड़ा ट्रेंड अपसाइड के अपसाइड पर आएगा या डाउन साइड पर आएगा अभी। ठीक है, तो मंथली चार्ट पर ऐसा बता रहे हैं कि हमें थोड़ा सा वेट करने की अभी ज़रूरत है। ठीक है, BANKNIFTY को अगर मैं देखता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको अभी के लिए हाइड कर देता हूँ। ठीक है, आ, तो BANKNIFTY अगर देखता हूं तो BANKNIFTY आ, मतलब आ, न ही ज़्यादा नेगेटिव है अभी, ना ही ज़्यादा पॉजिटिव है। अब उसका रीज़न क्या है, देखिए Nifty आपको ऑलमोस्ट पॉजिटिव दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से एक ट्रेंड शुरू हुआ था, यहाँ तक मार्केट में ट्रेंड गया था और इस ट्रेंड के ऑलमोस्ट मार्केट अभी बीच में खड़ा हुआ है, ठीक है। मार्केट ने एक सेलिंग प्रेशर आया था और इसको इस तरीके से मार्केट ने हैंडल किया है। अब यहाँ से अगर मार्केट इस तरीके से नीचे आता है, ठीक है, मार्केट किस तरीके से, मार्केट अपसाइड पर गया, मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट अपसाइड पर गया, फिर मार्केट यहाँ पर कहीं पर ट्रेड कर रहा है, तो इस लो के नीचे जब तक मार्केट नहीं आएगा तब मार्केट में मंथली चार्ट की बात कर रहा हूँ। आप ये मत सोचिए अरे यार ये तो बहुत बड़े बड़े बात कर रहे हो आपकी फोर्टी फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास हमें ट्रेंड मिलेगा। देखिए ये मंथली चार्ट पर आपको और लंबा समय का व्यू मिलेगा हमें, तो उसकी बात बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। डेली चार्ट पर भी और वीकली चार्ट पर भी हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो BANKNIFTY का मंथली चार्ट कोई भी खास क्लैरिटी अभी नहीं दे रहा है, ठीक है। Nifty का भी ऐसा दिखाई दे रहा है कि जब तक कि Nifty में भी हमें कोई इस डोजी के अपसाइड डाउन साइड कोई नहीं मिलेगा, तो हालांकि Nifty पॉजिटिव साइड पर है, BANKNIFTY थोड़ा सा न्यूट्रल साइड पर मैं कह सकता हूं, न्यूट्रल टू स्लाइटली नेगेटिव, ठीक है। अभी अगर मैं वीकली चार्ट पर चलता हूं Nifty के, यहां पर अगर मैं देखता हूं तो यहां पर मुझे एक सिनेरियो दिखाई दे रहा है, अच्छा खासा बुलिश मार्केट मूव आया, मार्केट नीचे गया, अपसाइड पर गया और इस तरीके से मार्केट यहां पर अभी वेट कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से मार्केट अभी वेट कर रहा है। तो जब तक कि जैसा यही मंथली चार्ट पर भी हो जाएगा, ठीक है, जब तक इसके नीचे मार्केट नहीं मूव करेगा तब तक मार्केट में प्राइस एक्शन स्टैब्लिश नहीं होगा। वीकली चार्ट पर इस तरीके का प्राइस एक्शन स्टैब्लिश हो जाएगा, फिर ये थोड़ा नेगेटिव मार्केट बनता हुआ आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो जब यहाँ पर भी अभी वीकली चार्ट पर अभी अगर मैं मंथली चार्ट पर देखिए, मंथली चार्ट पर Nifty कैसा दिखाई दे रहा है, पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है, और अच्छा खासा पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो अगर मैं इसको इस तरीके से लिखता हूँ कि इस तरीके से पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ठीक है। वीकली चार्ट पर मार्केट कैसा दिखाई दे रहा है, वीकली चार्ट पर आ, थोड़ा पॉजिटिव साइड पर ही दिखाई दे रहा है, मंथली पे ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पर डेली चार्ट देखता हूँ Nifty का, ठीक है, डेली चार्ट थोड़ा सा यहाँ पर एक हमें सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है अपसाइड पर। ये जहां से पिछली बार मार्केट में एक गैप डाउन ओपनिंग हुई थी अराउंड 22,000 से लेकर 22,100 का ये जो जोन है, इस जोन पे मार्केट में रेजिस्टेंस अभी खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, हमें रेजिस्टेंस दिखाई दे रहे हैं। तो अभी यहाँ पर अगर मैं बात कहूँ कि मार्केट किस तरीका दिखाई दे रहा है, तो डेली चार्ट्स पर मार्केट मुझे ऑलमोस्ट मेरे हिसाब से अभी न्यूट्रल दिखाई दे रहा है, न्यूट्रल टू थोड़ा स्लाइटली पॉजिटिव, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे क्या क्या अभी आ, मैं मैं किस तरीके से यहाँ पर निकाल सकता हूँ कि मैं मार्केट किस डायरेक्शन में मूव करेगा। तो अभी यहाँ पर आप अगर आप भी इस, इस पर्टिकुलर चार्ट को पिछले कुछ दिनों में देखेंगे तो आपको आप ये एनालाइज करिए कि जो बंदा यहाँ पर पोजिशनल मार्केट में प्लान करता होगा ट्रेड, ठीक है, उसके लिए कितनी डिफिकल्टी हो रही होगी कि मार्केट में पहले एक सेलिंग प्रेशर आया, उसने यहाँ पर शॉर्ट्स बनाए होंगे, अगले दिन मार्केट ने एक बुलिश मूव दे दिया, ठीक है, इसने अपना स्टॉप लॉस या ब्रेक इवन में अपने आप को निकाला होगा। यहाँ से मार्केट में क्या हुआ, एक और आपको अपसाइड मूव देखने को मिला, ठीक है। मार्केट में एक यहाँ पर किसी ने लॉन्ग्स बनाए होंगे अपने, ठीक है, अगले दिन एक अच्छा मूव आया, ठीक है, और अगले, उसके अगले दिन मार्केट ने ऑलमोस्ट फिर से इसको अपने ब्रेक इवन पे लाके खड़ा कर दिया। फिर से अगले दिन मार्केट ने उतना ही उसको मोमेंटम दे दिया, यहाँ पर एक यहाँ पर एक पॉज बनाया, मार्केट ने एक अच्छा ब्रेकआउट भी दिया, ठीक है, और उसी दिन मार्केट ने फिर से एक डाउन साइड पर सेलिंग प्रेशर भी आ गया, ठीक है। तो जो बंदा मान लीजिए पोजिशनल ट्रेड कर रहा है उसके लिए कितनी डिफिकल्टी हो रही होगी मार्केट में अपनी पोजीशंस को मैनेज करना, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफिकल्ट यहाँ पर फेस चल रहा है कि मार्केट बार बार अपनी स्थिति बदल रहा है, बार बार अपनी टोन चेंज कर रहा है, एक डायरेक्शन में एक एक टोन में मार्केट मूव नहीं कर पा रहा है। तो अभी मेरे हिसाब से यहाँ पर अगर मैं इसको एक आर्ली चार्ट पर देखता हूँ तो आपको आर्ली चार्ट पर एकदम स्थिति क्लियर दिखाई दे जाएगी कि मार्केट यहाँ से मूव किया था, थोड़ा मार्केट साइडवेज गया, एक ब्रेकआउट यहाँ पर आया, ठीक है, और ब्रेकआउट फिर मार्केट उस जो ब्रेकआउट था उसको सस्टेन नहीं कर पाया, फिर से मार्केट नीचे आ गया। अभी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको ये चीज़ समझ में आएगी कि ये जो जोन है, ये वाला जो जोन है मार्केट में, ये वाला जो जोन है, इसमें मार्केट थोड़ा बहुत स्ट्रगल कर रहा था, एक प्राइस एक्शन मार्केट ने इस तरीके का बनाया, ठीक है, और ये ऑलमोस्ट आपको थोड़ा inverted head and shoulder type का पैटर्न दिखाई दे रहा होगा। यहाँ से मार्केट यहाँ पर अभी खड़ा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर खड़ा हुआ है। तो Nifty के लिए तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बॉस इस 21,800 के नीचे ट्रेड ना करे, ठीक है। अगर इसको ऊपर जाना है तो इसके लिए बहुत अच्छा चांस है ये, मैं अभी नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं, मैं अभी बिल्कुल नहीं कहूँगा कि बस ये मार्केट नेगेटिव हो गया, बेरिश हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं कहूँगा, क्योंकि जब तक कि मार्केट, अगर मान लीजिए कल के दिन मार्केट यहाँ कहीं पे ओपनिंग अगर मार्केट में हो जाती है तो ये अपने इन लेवल्स को सस्टेन करेगा, ठीक है, जहाँ से ये ऑलमोस्ट मार्केट में ये ब्रेकआउट आया है, बहुत अच्छा मार्केट में ब्रेकआउट आया, मार्केट में बेस भी बनाया मार्केट ने, फिर अपसाइड पे मूव किया, ठीक है, लेकिन फिर इमीडिएटली फिर से एक सेलिंग प्रेशर आपको यहाँ पर देखने को मिला। तो सेलर्स अभी भी ट्राई कर रहे हैं कि यहाँ ऑल टाइम हाई के आसपास से या प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल से, जो कि हम BANKNIFTY में देखेंगे अभी, प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल से मार्केट में सेलिंग हम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, वो अभी भी टेस्ट कर रहे हैं मार्केट को, ठीक है। तो एक, एक अच्छा ट्रेंडिंग मूव आपको मार्केट में तभी दिखाई देगा जब मार्केट 22,000 के फिर से ऊपर क्लोज करना शुरू करेगा। तो 22,000 के ऊपर अगर मार्केट थोड़ा सस्टेन करना शुरू करता है, ठीक है, तो यहाँ से एक बहुत अच्छा मूव आपको देखने को मिलेगा। फिर मार्केट क्या है ना कि ये जो रेजिस्टेंस मार्केट ने आ, आ, मे भी देखिए हमें ऐसा भी कुछ मोमेंटम मार्केट में देखने को मिल सकता है। किस तरीके का, मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, ठीक है। मार्केट यहाँ पे था, ठीक है, मार्केट इस तरीके का मार्क यहाँ पे मूव किया, फिर मार्केट आपको इस तरीके का मूव करता हुआ दिखाई दे सकता है, almost cup and handle sort of pattern बना के फिर अपसाइड पर एक ब्रेकआउट दे सकता है, ठीक है। नहीं तो क्या होगा, मार्केट ये यू यू में मार्केट ने मोमेंटम किया और मार्केट अगर धीरे धीरे मार्केट नीचे सिंक इन होता रहता है तो फिर यहाँ पर एक नेगेटिव प्राइस एक्शन बना के मार्केट फिर बहुत तेजी से नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो अभी जो जिस स्थिति में मार्केट खड़ा हुआ है तो हमें यहाँ पर वेट एंड वॉच ही करना पड़ेगा, यहाँ पर किसी भी तरह का हम डिसीजन अभी बना नहीं सकते हैं, क्योंकि देखिए प्रीवियस ट्रेंड जो है वो मार्केट में एक पॉजिटिव ट्रेंड है, यहाँ से मार्केट पॉजिटिव टर्न हो गया था, ठीक है। प्रीवियस सेलिंग से मार्केट ने यहाँ पर पॉजिटिव टर्न बनाया, यहाँ पर पिछले अपने जगह पे सपोर्ट लिया, फिर अपसाइड पर फिर से एक पॉजिटिव प्राइस एक्शन बनाया।
तो यहाँ पर अभी मार्केट में मैं सेल नहीं कर सकता हूँ क्योंकि प्रीवियस ट्रेंड पॉजिटिव है, बाय नहीं कर सकता हूँ क्योंकि फ्राइडे के दिन एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग आई है। तो थोड़ा हमें यहाँ पर वेट करना पड़ेगा, मार्केट को आ, मार्केट को देखना पड़ेगा कि मार्केट किस तरीके से निकल रहा है। आगे आने वाले टाइम में मार्केट बताएगा कि बस मैं इस तरीके से बन रहा हूँ, तब हम मार्केट में कुछ ट्रेड प्लान कर सकते हैं। उसके पहले तो मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पर कोई अच्छा ट्रेड हमें दिखाई देगा। तो I will say कि मैं यही कहूँगा आपसे कि थोड़ा अभी मार्केट से जब तक कि मार्केट में क्लैरिटी नहीं आती तो थोड़ा सा बच के रहिए, ठीक है। अभी मंथली चार्ट पर <clears throat> BANKNIFTY हमें थोड़ा न्यूट्रल न्यूट्रल टाइप का दिखाई दे रहा था, लेकिन जब आप इसे वीकली चार्ट पर देखेंगे तो वीकली चार्ट पर आपको BANKNIFTY थोड़ा सा नेगेटिव होता हुआ दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, थोड़ा सा स्लाइटली नेगेटिव होता हुआ हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। लेकिन अगर मार्केट को यहाँ से ऊपर जाना है तो आप ये सोचिए मार्केट किस तरीके का प्राइस एक्शन बनाएगा, ठीक है। मार्केट ऊपर गया, नीचे यहाँ पर ट्रेड कर रहा है, इस तरीके का मार्केट प्राइस एक्शन बना सकता है, ठीक है, समझ रहे हैं आप। अगर इसको ऊपर जाना है तो यहीं पर एक अच्छा आ, आ, अच्छा मौका है कि यहाँ पर एक प्राइस एक्शन अपसाइड पर बना सकता है, ठीक है। जैसा मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर भी मार्केट ऑलमोस्ट अपने जो प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल्स है, जहां से मार्केट में पिछली बार रेजिस्टेंस आया था, इस जोन के आसपास से मार्केट में फिर से एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, जो कि सेलर्स ट्राई कर रहे हैं कि यहाँ पर हम कोशिश कर सकते हैं मार्केट में एक सेल करने की, मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर, मार्केट को प्रेशर में डालने की फिर से कोशिश करी जा सकती है। जैसे कि यहाँ से जिन जोन से मार्केट में पिछले पिछला गैप डाउन ओपन हुआ था, तो वो मार्केट के लिए, जैसा मैंने आपको पिछली बार भी कहा था कि ये जो अगर ये गैप डाउन अब क्रिएट हो गया ना, तो ये मार्केट में बार बार सेलर्स को इन्वाइट करेगा जब जब मार्केट यहाँ पर जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर भी मैं यही कहूंगा कि बॉस यहाँ पर भी आप थोड़ा वेट करिए अभी, कि जब तक कि यहाँ पर हमें कोई क्लियर डायरेक्शन मार्केट नहीं देता। देखिए यहाँ पर हम अभी सेल नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सेल आप किस केस में कर सकते हो कि बॉस मार्केट में मान लीजिए हमारे लिए मार्केट के लिए प्रॉब्लम कब खड़ी हो जाएगी, ये आप ये आप देखिए, जब मार्केट क्या करेगा, BANKNIFTY में एक ऐसा लग रहा है कि BANKNIFTY अगर फिर से और नीचे या गैप डाउन ओपन होता है तो BANKNIFTY थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, मार्केट फिर से डाउन साइड पर सिंक कर सकता है, ठीक है। Nifty अपने आप को अच्छी जगह पर होल्ड करे हुए, Nifty आप अभी हम उतना कन्विंसिंगली सेल नहीं कर सकते हैं जितना BANKNIFTY आप कन्विंसिंगली सेल कर सकते हैं, आ, अगर आप मुझसे पूछें तो। तो यहाँ पर मे भी देखिए, अब जैसे यहाँ पर है मार्केट में प्रॉब्लम कब क्रिएट होगी, जो ये पिछला लेवल मार्केट ब्रेकआउट आया था which is near about 45,600, ठीक है, 45,600 के जब नीचे मार्केट मूव करना शुरू करेगा तब मार्केट में एक प्रॉब्लम आती हुई आपको दिखाई देगी। यहां से मार्केट में फिर आपको और सेलिंग प्रेशर आता हुआ दिखाई दे सकता है, क्योंकि फिर लोग ये समझेंगे कि बॉस ये जो ब्रेकआउट है, या जहां से मार्केट में प्रीवियसली एक ब्रेकआउट आया था, ये वाला जो ब्रेकआउट आया था, इसके इसको भी मार्केट ऑलमोस्ट फेल कर रहा है अभी, तो मार्केट में फिर से एक सेलिंग प्रेशर आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो थोड़ा सा मुझे लगता है हमें वेट करने की ज़रूरत है। BANKNIFTY फॉर श्योर अभी वीक दिखाई दे रहा है। अगर मैं आ, आप अगर मूविंग एवरेजेस भी देखेंगे, मूविंग एवरेज अगर आप देखते हैं BANKNIFTY में जाके, तो BANKNIFTY बार या पहला ये जब से 50 डीएमए के नीचे आया, ये ब्लू वाली लाइन जो है ये 50 50 हाँ 50 डीएमए, यस, ये जो ब्लू वाली लाइन है 50 डीएमए है, ठीक है। तो 50 डीएमए के नीचे जब से आया है तब तक 50 डीएमए से ये बार बार रिजेक्शन ले रहा है, बार बार ये प्रेशर में आ रहा है 50 डीएमए से। तो जब तक कि इसके ऊपर 50 डीएमए के ऊपर मार्केट क्लोज नहीं करेगा, यहाँ पर इस तरीके की कैंडल मार्केट क्लोज नहीं करेगा, तब तक हम यहाँ पर बाय नहीं प्लान कर सकते हैं, या फिर इसके ये सेलिंग प्रेशर के नीचे कंफर्मेशन जब तक नहीं मिलेगा तब तक हम मार्केट में सेल प्लान नहीं कर सकते हैं। थोड़ा दुविधाजनक स्थिति में अभी मार्केट है, कोई भी डिसाइसिव जगह पर मार्केट अभी नहीं खड़ा हुआ है, ठीक है। और जैसे आप वही चीज़ आप Open Interest में भी देख सकते हो। कैसे देख सकते हो कि बॉस यहाँ पर जितने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट्स खड़े हुए हैं उतने स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंसेस खड़े हुए हैं, ठीक है। आ, तो मैंने आप जैसा मैंने आपको बताया था Nifty अभी बीच वाली स्थिति में खड़ा है कि ना ज़्यादा बेरिश है ना ज़्यादा बुलिश है, तो आप यहाँ पर दोनों ही यहाँ पर खड़े हुए देखेंगे। BankNifty स्लाइटली बेरिश है तो रेजिस्टेंसेस आपको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखाई देंगे BankNifty में, ठीक है, सपोर्ट्स उतने स्ट्रॉन्ग नहीं दिखाई दे रहे हैं। अगर एफ I I activity की हम बात करते हैं तो एफ I I activity पिछले दिनों कुछ बड़ी एक्टिविटी तो नहीं हुई, लेकिन हाँ पुट्स बेचे गए हैं, पुट्स बेचे गए हैं, फ्यूचर्स में बाइंग हुई है। आ, लेकिन अगर नेट आप Open Interest देखेंगे, नेट OI देखेंगे तो नेट यहाँ पर कॉल्स नेट सेल में है, ठीक है, और फ्यूचर्स अभी भी नेट शॉर्ट ही है। धीरे धीरे ये लोग अपने फ्यूचर्स कवर कर रहे हैं, आप यहाँ पर देख रहे हैं धीरे धीरे ये चीज़ कवर हो रही है, फ्यूचर्स कवर हो रहे हैं धीरे धीरे अपने, ठीक है। तो ये एक इंटरेस्टिंग यहाँ पर पॉइंट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर मे बी मार्केट अब धीमे धीमे जब ऊपर जाने लगा तो ये लोग अपने शॉर्ट्स कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। बट कुल मिला के मेरा अभी यही रहेगा आ, कहना कि मार्केट अभी जो है वो थोड़ा इनडिसाइसिव जोन में है और आ, थोड़ा हमें वेट करना चाहिए क्लैरिटी पाने के लिए कि हम अननेसेसरी कोई भी ट्रेड अभी ना लें। यहाँ पर कोई भी अननेसेसरी ट्रेड लेकर स्टॉप लॉस हिट करा लें दो तीन दो तीन बार और फिर उसके बाद मार्केट में ट्रेंड आ रहा है तो हम मिस कर जा रहे हैं, वो करने की बजाय मैं थोड़ा यहाँ पर वेट करना पसंद करूँगा मार्केट में। हाँ, अगर अगर मार्केट को देखिए, ये जिस जगह पर BankNifty क्लोज हुआ है ये बहुत ही टेढ़ी जगह पर BankNifty क्लोज हुआ है, क्योंकि यार यहाँ पर ना BankNifty में अगर इसको अपने आप को बचाना है तो इसको गैप अप वगैरह ओपन होके अपने आप को सस्टेन करना पड़ेगा यहाँ पर, तब जाके ऊपर, क्योंकि भाई अगर ये बहुत नेगेटिव कैंडल BankNifty की बन चुकी है तो इसके नीचे अगर मार्केट आता है तो फिर ये और करेक्शन फिर करेगा और फिर आगे आने वाले टाइम में मे बी मार्केट ये जो स्विंग मार्केट ने बनाया ना इसको भी मार्केट फिर टेस्ट करने के लिए आ सकता है या फिर ब्रेक करने के लिए आ सकता है। तो थोड़ा सा हमें इंतजार करना है और उसके बाद देखेंगे कि मार्केट किस तरीके से मूव कर रहा है। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty BankNifty का एनालिसिस। अब बढ़ते हैं dollar के एनालिसिस की तरफ। dollar जैसा हमने कहा था कि बस यहाँ से अगर मार्केट ब्रेक करेगा, इस जगह से मार्केट अगर ब्रेक करेगा तो ये जो स्विंग है इसको रिटेस्ट करने के लिए आ सकता है। हालांकि यहाँ तक नहीं आया मार्केट, लेकिन जो प्रीवियस बाइंग लेवल है, बाइंग कैंडल है, उसके लो तक मार्केट आया, यहाँ पर फिर से वापस इस रेंज में एंटर कर गया है। तो अभी भी यहाँ <clears throat> अभी फिर से मैं यही कहूँगा कि यहाँ पर ये एक ठीक सा एक मोमेंटम था, परंतु फिर से अब मार्केट अभी इंडिसिशन वाले जोन में गया है, फिर से ये dollar अभी टाइम पास यहाँ पर ना करने लगे, तो यहाँ पर भी मैं अभी अवॉइड करने की सलाह दूंगा। तो कुल मिला के टोटली अभी हमें वेट एंड वॉच का ही हम सिनेरियो रखेंगे, ज़्यादा अभी एक्सपेरिमेंट अभी नहीं करेंगे जब तक मार्केट में क्लैरिटी नहीं मिल जाती। तो दोस्तों ये था मेरा Nifty BANKNIFTY dollar का एनालिसिस। आई होप आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और Sensibull Hindi चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करो, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो, हेज के साथ ट्रेड करो and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.